Hello guys, welcome back to my YouTube channel study math 91 में। तो कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज की क्लास में आपको मैं बताने वाला हूं 18 की nd Shift में जो तालिका वाले प्रश्न थे, कितने आसान प्रश्न थे और किस तरीके से उनको लगा सकते थे। बस ये है, कुछ मिला के अगर सब कुछ देखा जाए तो सिर्फ लैंग्वेज एक ऐसी दे दी जाती है जिससे हम फंस जाते हैं, बाकी तालिकाएं सभी सेम होती हैं। लैंग्वेज के चक्कर में हम तालिका छोड़ाते हैं, ठीक है। तो लैंग्वेज देखो कहां से कहां तक कैसे फंसाएगा, सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। और आज की तालिका में आप पांच प्रश्न है, पांचों करके देखें, पांचों कर देंगे, इस बात की मैं गारंटी देता हूं। अगर पहला क्वेश्चन आपको समझ में आ गया, लैंग्वेज समझ में आ गया, तो पांच मतलब दस नंबर। तो इस क्लास में आपके दस नंबर हंड्रेड परसेंट क्लियर है। अगर आपने अठारह की सेकंड में आपने अगर पेपर दिया तो मैथ में ये तालिका आपकी आई थी, ठीक है, और पूरे पांचों क्वेश्चन आप करके आए थे आसान ही। जो नहीं करके आया था उनको मैं बता रहा हूं, देखो इसको किस तरीके से आपको करना था। और सेम ऐसी ही तालिकाएं आपको UP POLICE के एग्जाम में पूछी जाएंगी, ठीक है। एक तालिका जरूर आएगी, वो दस नंबर की होगी। तो इसी प्रकार सारी तालिकाएं हम करते रहेंगे, जिससे हमारी कोई भी तालिका इसमें में अगर इससे आई तो हमारे दस नंबर क्लियर हो गए, ठीक है। तो ये दस नंबर हम बहुत जल्दी कवर कर लेंगे और दो चार हमें लगता तालिका और बताएंगे जो अलग टाइप की हैं, बस सारी तालिकाएं कवर हो जाएंगी, ठीक है। तो आज का पहला क्वेश्चन है तालिका का, वो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। चलिए तो लगाइए पहला क्वेश्चन। देखो क्वेश्चन में पहले क्या कहा क्या है, पांच महीने दौरान पांच कंपनियां द्वारा बेचे गए उत्पादों की संख्या है। देखो पांच महीने में पांच कंपनियां के द्वारा बेचे गए उत्पादों की संख्या है। पांच महीने में, पांच महीने में पांच कंपनियां हैं, ठीक है, पांच महीने में पांच कंपनियां हैं, ठीक है। इनके द्वारा बेचे गए उत्पादों की संख्या दी है। देखो तालिका आपको देख रहे हो स्क्रीन पे दिखी होगी, ठीक, दिख गई। अब चलो इसमें पहला क्वेश्चन है जो आपको लगाना है, पंद्रह नंबर, ठीक है। चलो पंद्रह नंबर क्वेश्चन पूछा, जनवरी से अप्रैल तक कंपनी एस द्वारा बेचे गए उत्पादों की संख्या में लगभग कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। देखो क्या पूछा, जनवरी से अप्रैल तक, किससे, जनवरी से अप्रैल तक, जनवरी से अप्रैल तक, ठीक है। कंपनी एस में, कौन सी कंपनी एस में बेचे गए उत्पादों की संख्या में लगभग कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, वृद्धि, ठीक। ये क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है, बस आपको एक अच्छा तरीका आपको देखना है भाई। तो यहां से इधर जनवरी से कितने पूछा है, जनवरी से अप्रैल तक, जनवरी से अप्रैल तक कंपनी कौन सी है, कंपनी एस द्वारा, ठीक है, कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। तो देखो जनवरी में कंपनी एस, देखो ऊपर जाओ जनवरी और फिर कंपनी एस में जाओ, तो जनवरी में कंपनी एस में कितने थे, पचासी, ठीक है। कंपनी एस से अप्रैल तक, तो देखो अप्रैल में जाओ, अप्रैल में जाओ कंपनी एस में, अप्रैल में गए तो कितना हो गया एक सौ चालीस। देखो कितने 85 से 140 हो गए तो कितने प्रतिशत की वृद्धि हो, बस यही आसान क्वेश्चन था। लेकिन हमें लैंग्वेज फंसा देता है, हम लैंग्वेज के हिसाब से नहीं चलते। बस हो गया हमारा दो नंबर क्लियर। तो पचासी से 140 कितने अधिक है, 40 ये और 15, क्या हुआ, ठीक, 40 ये हो गए और 15 ये कितने हो गए, लगभग 55। कितने की वृद्धि हुई भाई, देखो 85 में और 40 का अंतर कितना है, 55 है, 55 की वृद्धि हुई, किसमें हुई, 85 में, गुणे में 100, बस हो गया हमारा क्वेश्चन। तो देखो काट पीट लो, तो पाँच एकम पाँच, पाँच तीन आठ, पाँच सत्तो पैंतीस, ठीक है, पाँच दूनी दस, जीरो। अब काटो, अगर नहीं कटेगा तो पचपन दूनी कितने हो गए, एक सौ दस, पचपन दूनी एक सौ दस, ग्यारह सौ सत्रह, तो सत्रह, सत्रह पना पचासी, सत्रह छक्का बताओ एक सौ दो, बच्चे कितने आठ, ठीक है। आप देखो कितने, सत्रह पना पचहत्तर, तो सत्रह पना पचासी, सत्रह चौकू अड़सठ, बस कितने बचे, दो और एक, बारह, पॉइंट लगाया, जीरो बढ़ाया, तो यहाँ पे हो गए कितने, एक सौ बीस, फिर सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, ठीक, एक शेष बचा, ठीक है। इसी प्रकार आंसर हमारा क्या निकला लगभग में 84.7%। देखो 84.7% है किसी में ऑप्शन में, 84.7%, वो 64, तो 64 देखो, तो option number D, option number D दिख रहा है आपको, 64.7, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो ये आपका पहला क्वेश्चन का आंसर है। बहुत सिंपल था, कुछ नहीं करना था, बस थोड़ी सी लैंग्वेज को पढ़ना था, लैंग्वेज के हिसाब से हमें क्वेश्चन लगाना था, ठीक है। अब आज का दूसरा क्वेश्चन लेके चलते हैं आपको उसी तरफ, और देखना आप आसानी से लगाएंगे। चलिए चलिए आज का दूसरा क्वेश्चन वो कहाँ है मिटाने वाला, चलिए देखो दूसरा क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ चलते हैं। देखो सोलह नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया है, सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है, देखो सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कम वो मार्च में कंपनी पी और आर द्वारा बेचे गए उत्पादों की कुल संख्या का अप्रैल में उन्हीं कंपनियों द्वारा बेचे गए उत्पादों की कुल संख्या से अनुपात क्या है। तो दोनों का अनुपात पूछा है। मार्च में कंपनी पी और आर, तो मार्च में देखो कंपनी पी और आर देखो, तो जाओ उसमें जाओ, बिल्कुल जो साड़ी बनी है, मार्च में कंपनी पी में कितने हैं मार्च में, देखो ये है मार्च, क्या मार्च कंपनी पी और, और अप्रैल, मार्च पी और एस द्वारा बेचे गए उत्पादों की कुल संख्या और अप्रैल अप्रैल उन्हीं कंपनियों द्वारा बेचे गए, ठीक है। तो मार्च में देखो कंपनी पी में कितने बेचे, मार्च में कंपनी पी 180, पी और कौन आर, आर में देखो कितने बेचे मार्च में 115, ये हो गए मार्च में। फिर अप्रैल में जाओ, अप्रैल में जाओ कंपनी पी द्वारा 160, पी और आर द्वारा 240, ठीक, इन्हीं का अनुपात पूछा तो जोड़ लो, जीरो छः चार दस हासिल लगे एक दो दो चार, चार सौ, ये हो गए पाँच आठ एक नौ, दो सौ पंचानवे, तो दो सौ पंचानवे अनुपात चार सौ निकला। बस इसको काट पीट लो, तो काट पीट लेंगे हम, दो से काटो पहले, दो से काटो, देखो दो दूनी चार जीरो जीरो, दो से काटो, सॉरी दो से नहीं पाँच से काटो, पाँच अट्ठे चालीस जीरो, ठीक, ये पाँच से काटो, पाँच पचम पच्चीस, ठीक, वहाँ से लगे कितने यहाँ पे चार, पाँच ने पैंतालीस, तो क्या है हमारा उनसठ अनुपात अस्सी, बस। तो कौन सा बन गया हमारा उनसठ। अब तो कटेंगे नहीं, कोई एक संख्या से काटना होता है जो दोनों कटता है, पाँच से ये कटा, पाँच से ये कट गया, अब तो कोई कटेगा नहीं, ना तीन से कटेगा, ना चार से कटेगा, ना दो से कटेगा, कटेगा तो एक ही कटेगा। तो हमारा आंसर क्या आया उनसठ अनुपात अस्सी, ऑप्शन नंबर बी। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी है। देखो बहुत आसान था ना, दो नंबर आपके ये भी। तो मैथ में देखो पांच क्वेश्चन तो बहुत आसान होते हैं, बस पकड़ने की ट्रिक आनी चाहिए कि किस प्रकार इनमें पूछा गया, किस कैसे हम इसको पकड़ेंगे, ठीक है। चलो अब चलते हैं, सोलह नंबर हो गया, अब चलते हैं सत्रह नंबर। सत्रह नंबर देखो क्या पूछा गया, क्वेश्चन नंबर सत्रह, सत्रह क्वेश्चन करा है, जनवरी और मई में मिलाकर कंपनी क्यू द्वारा बेचे गए उत्पादों की कुल संख्या, जनवरी और मई में, तो जनवरी और मई में कंपनी क्यू देखो, जनवरी में कंपनी क्यू कितनी बेची थी अस्सी, ठीक है, जनवरी और मई में, मई में देखो कंपनी क्यू कितनी बेची थी एक सौ बीस, इनको मिलाकर, ठीक है, बेचे गए उत्पादों की कुल संख्या, कुल संख्या इनकी किन की आठ दो दस हासिल लगे एक दो सौ, ये इनकी कुल संख्या दो सौ हो गई। और क्या पूछा, और समान, और समान महीनों में मिलाकर कंपनी आर द्वारा, तो समान जनवरी और मई, देखो जनवरी और मई, ठीक है, तो कंपनी कौन सी क्यू, तो जनवरी में कंपनी क्यू, वो क्यू तो हो गया, ये क्यू वाला लिखा था ना, अब आर वाला देख लो। तो आर समान महीने में, तो जनवरी में आर कितनी है एक सौ पचपन, जनवरी में आर एक सौ पचपन और मई में आर एक सौ तीस। ये कितना हो गया पाँच, पाँच तीन आठ, दो सौ पचासी। अब पूछा क्या है, कितना अंतर है, बस इनका अंतर पूछा। देखो कितना आसान था, तो इनका अंतर पूछा दोनों का, तो दो सौ, दो सौ पचासी का अंतर कितना है, पचासी, बस यही हमारा आंसर है। तो पचासी ऑप्शन नंबर डी कितने का, सत्रह का, ठीक है, सत्रह का ऑप्शन नंबर डी। वो बताओ कितना आसान था। कंपनी क्यू में जनवरी और मई का, ये जनवरी का ये मई का, ठीक है, कंपनी आर में जनवरी का वो और मई का टोटल ऐड कर लिया, ये इतना हो रहा है ये इतना, तो इन दोनों का डिफरेंस पूछा था। बहुत आसान क्वेश्चन था, उम्मीद है आप करके जरूर आए होंगे इस क्वेश्चन को। बहुत आसान क्वेश्चन था कि नहीं बताओ। अगर आपका अठारह की nd Shift में ये क्वेश्चन अगर आपने दिया है तो आप ये क्वेश्चन करके आए कि नहीं, ये बताओ कमेंट में जल्दी से। आप छोड़ के आए थे क्या, या तो आप लैंग्वेज नहीं समझ पाए हो। इनकी लैंग्वेज ही ऐसी फंसा देती है जिसमें हमें समय लग जाता है, समय के चक्कर में हम क्वेश्चन छोड़ देते हैं। लैंग्वेज को पकड़ो बस, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह हो गया, चलो अठारह नंबर, क्वेश्चन नंबर अठारह, ये हटा दो चार्जर। क्वेश्चन नंबर अठारह देखो, मार्च अप्रैल और मई में मिलाकर कंपनी टी द्वारा बेचे गए उत्पादों की कुल संख्या। मार्च अप्रैल और मई द्वारा कंपनी टी, देखो मार्च अप्रैल, अरे भाई मार्च अप्रैल और मई, ठीक है, मार्च अप्रैल और मई द्वारा मिलाकर कंपनी टी, टी कंपनी में देखो तो कंपनी टी में मार्च में कितना है, कंपनी टी में मार्च में है, कंपनी टी में मार्च में है 120, 120 प्लस बेटा 120, और अप्रैल में देखो, अप्रैल में देखो 165, और मई में देखो कितना है, एक मई में भी 165, ठीक, ये तो तीनों को हो गया टी में, ठीक। कुल संख्या, कुल संख्या में में से 32% माइल्ड स्टील से बने थे, तो इनको पहले ऐड कर लो तीनों को, तो एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंसठ कितने हुए, एक सौ तीस, एक सौ तीस और सौ, दो सौ तीस, दो सौ तीस और दो, दो सौ पचास, दो सौ पचास हुए ना, पाँच पाँच दस की जीरो, ठीक, छः वो छः छः बारह, बारह तेरह चौदह, चौदह एक पंद्रह, से लगे एक, एक दो तीन चार, साढ़े चार सौ भाई, ठीक है, साढ़े चार सौ।
सोलह दूनी बत्तीस, तीन सौ तीस, तीन सौ चालीस, तीन सौ पचास, चार सौ पचास, ठीक है, चार सौ पचास हो गए, ठीक, ये हो गया चार सौ पचास। क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है कुल संख्या में से 32% माइल्ड स्टील से बने थे। मार्च, अप्रैल और मई में मिलाकर कंपनी टी द्वारा बेचे गए माइल्ड स्टील के उत्पादों की कुल संख्या, कुल संख्या कितनी थी? तो बताओ कुल संख्या कितनी थी, तो जल्दी से बताओ कुल संख्या। तो कुछ नहीं, इसका इसका बत्तीस परसेंट निकाल लो बस। एक बिंदी से एक बिंदी काट दो, दो से काटो, दो एकम दो, दो छंग बारह, दो पंजे दस, पाँच एकम पाँच, पाँच निम पैंतालीस, तो नौ गुणे सोलह, तो बताओ सोलह निम्मा, सोलह निम्मा एक सौ चवालीस, कितना एक सौ चवालीस। तो ये आपका right answer option number A. भाई टोटल मार्च, अप्रैल, मई में टी द्वारा बेचे गए उत्पादों की संख्या निकाल ली, ठीक है, ये तीनों की तीनों निकले साढ़े चार सौ, तो इसमें से देखो कुल संख्या में से बत्तीस परसेंट, इसका बत्तीस परसेंट क्या है, माइल्ड स्टोन, तो बत्तीस परसेंट इसका माइल्ड स्टोन कितना निकल गया है, एक सौ चवालीस। तो क्वेश्चन क्या कह रहा था, तो मार्च, अप्रैल और मई में इससे मिलाकर टी द्वारा बेचे गए माइल्ड स्टील के उत्पादों की कुल संख्या कितनी, तो एक सौ चवालीस, ठीक है, तो ये था आपका राइट आंसर, ठीक, समझ आया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ। देखो उन्नीस नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया, ये तो आपको अच्छे से समझ में आया, ठीक। क्वेश्चन बहुत आसान थे, बस लगाने का तरीका अगर आपने सही लगाया होगा। भाई देखो ना, बाबू को भी खिलाना पड़ता है, दोनों लोग जॉब वाले, तो एक आदमी जॉब करके आएगा, दूसरा तैयारी करेगा, फिर बाबू को भी खिलाना, फिर आपको पढ़ाना, तो थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन उसी समय में मैनेज करना हम लोग सीख गए हैं कि कौन सी चीज़ें कहाँ पे कैसे मैनेज करनी है। आप तक क्लास भी पहुँचाना है, ड्यूटी भी करना है, बाबू को भी खिलाना है, उसका भी देखना है, बाकी चीज़ें देखना है, खाना बनाना, खाना पीना, ये भी सारी चीज़ें मैनेज करनी पड़ती हैं। चलो, लेकिन आपको पहले देखना है क्योंकि आपका एग्जाम लगा हुआ है, तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम बहुत जगह पढ़ाते हैं लेकिन हमें वहाँ से नहीं समझ में आती, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, मैंने देखा है। ज़रूरी नहीं एक फेमस टीचर ही आपको वो शिक्षा दे सके जो शिक्षा आपको एक छोटे मोटे टीचर से मिल जाती है। चीज़ें ऑब्जर्व करना सीखो, पता नहीं कौन सी चीज़ें कहाँ से हमें ऑब्जर्व अच्छी मिल जाती हैं। भाई टीचर तो बहुत हैं, एक से एक वीआईपी पढ़ाने वाले हैं, लेकिन कहीं कहीं हमें वहाँ पे समझ में नहीं आता है। छोटे मोटे टीचर से कभी हमें समझ में आ जाता है, तो चीज़ें समझ में आना चाहिए हमें, चाहे कहीं भी पढ़ें। अगर आपको मेरे से नहीं समझ में आ रहा तो आप भाई जाइए, बिल्कुल अच्छे से अच्छे टीचर को सर्च करिए, वहाँ से पढ़िए। एक से एक वीआईपी टीचर पढ़े हुए हैं, मैंने ये नहीं कहा आप समय बर्बाद करो मेरे पास।
जिन भाइयों को या बहनों को समझ में नहीं आता तो प्लीज़ आप समय बर्बाद ना करें, कहीं ना कहीं पढ़ाई जरूर करते रहें। देखो सिलेक्शन ये लास्ट चांस है, कहीं ऐसा ना करें मेरे चक्कर में आप अपने सिलेक्शन को खो दे, पता लगे यहाँ समझ में भी नहीं आ रहा और आप समय भी बर्बाद कर रहे हैं। तो उससे बेहतर है कि पहले ही बेहतर टीचर ढूंढ लो। अगर समझ में आ रहा है तो हमारे साथ बने रहिए, हर चीज़ मैं बताऊंगा, पूरा सिलेबस करवाऊंगा। मैं गारंटी देता हूँ इस बार का जितना सिलेबस कराऊंगा उसके अंदर ही सारी चीज़ें फंसेगी। मैंने देखो तालिका पहले भी कराई थी, जब री एग्जाम से पहले जो एग्जाम हुआ था उससे पहले मैंने आपको तालिका कराई थी, वहाँ से क्वेश्चन फंसे फंसे क्या, देखो डिजिट अलग होंगे, तरीका वही होगा। चलिए पहले एक सौ उन्नीस वो सिर्फ उन्नीस नंबर क्वेश्चन कर लेते हैं, उसके बाद बात करते हैं। ठीक, जनवरी वो क्या दिया, फरवरी में कंपनी पी एस और टी द्वारा बेचे गए उत्पादों की औसत संख्या क्या है लगभग। ठीक है, पी देखो फरवरी है, क्या है फरवरी, फरवरी में कंपनी कौन सी है, पी है, एस और टी, टी द्वारा बेचे गए उत्पाद औसत पूछा है, तो औसत बराबर क्या होता है हमने आपको बताया था। ठीक है, औसत बराबर क्या होता है वो भी हमने आपको बताया था। ठीक, औसत बराबर होता है कुल संख्या का योग बटे कुल संख्या। ठीक है, तो चलो पहले तो हमने पी एस टी, तो पी एस टी क्या है, फरवरी में पी एस टी, तो फरवरी में पी में क्या है एक सौ पचपन, एक सौ पचपन प्लस पी के बाद फिर एस में जाओ, एस में एक सौ दस और टी में नब्बे। ठीक है, ये है टोटल। ठीक है, तो कितना होगा टोटल हमारे पास, टोटल कितना हो गया एक सौ दस और नब्बे, तो पाँच नौ एक दस पाँच पंद्रह हासिल एक तीन सौ पचपन, कितना हो गया तीन सौ पचपन हो गया ना। देखो पाँच नौ एक दस पाँच पंद्रह, ठीक तीन सौ पचपन। औसत पूछा तो औसत बराबर क्या होता है, कुल संख्याओं का मतलब सभी संख्याओं का योग, संख्याओं का योग अपान में कुल संख्या, कुल संख्या। तो देखो सभी संख्याओं का योग कितना है तीन सौ पचपन, कुल संख्या कितनी है एक दो तीन, पी की एस तीन ही है, बस निकालो तीन एकम तीन, ठीक है तीन एकम तीन और तीन एकम तीन बचे कितने दो, तीन आठ चौबीस पॉइंट तीन तुर्का नौ, लगभग एक सौ अठारह पॉइंट तीन, तो एक सौ अठारह ऑप्शन में होगा तो बिल्कुल सही है, लगभग पूछा एक सौ अठारह, तो ऑप्शन नंबर सी, तो जिसका भी उन्नीस का ऑप्शन नंबर सी आ रहा, उन्नीस का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, एक सौ अठारह। ठीक है, लगभग मैं पूछा था। तो ये चीज़ें मैंने आपको बताई पूरी तालिका के लगभग पूरे पांच क्वेश्चन थे, पांच मतलब पूरे दस नंबर के आपके क्वेश्चन मैंने आपको आज की क्लास में करवाए। सच बताना, अगर इनमें से जितने भी क्वेश्चन अगर आपकी शिफ्ट में फंसे थे क्या आप करके आए थे, क्या इसी तरीके से आपका दिमाग वहाँ चला था? तो कुल चीज़ें होती हैं वहाँ पे हमारा दिमाग भी नहीं चलता जल्दी कि है इसमें होना क्या है, इतना वो रहता है, डर रहता है कि परीक्षा में अगर इस बार नहीं कर पाए, बहुत प्रेशर रहता है भाई।
अगर आदमी क्लास में अगर सौ क्वेश्चन कर रहा है तो वहाँ जाके मुझे लग रहा है नाइन्टी फाइव या फिर नब्बे के आसपास रह जाते हैं, क्योंकि वहाँ इतना प्रेशर होता है, क्वेश्चन आते हुए भी हमसे एक बार अगर गलत हो गया और ऑप्शन भी मिल जाता है, गलत मेरा आंसर आता है ऑप्शन भी मिल जाता है, ये भी तरीका है यहाँ पे, पता नहीं क्या, बहुत बार मेरे साथ हुआ है, मुझे लगा कि मैं सही करके आया हूँ, जब घर पे चेक करता हूँ अरे यार घुमा दिया था, क्या पूछा था, लैंग्वेज पूरी पढ़ी ही नहीं थी, मुझे लगा आसान है एकदम से लगा दिया। तो चीज़ें ये आप ध्यान रखना बिल्कुल, लैंग्वेज कभी भी फंसा सकता है, सिर्फ लैंग्वेज फंसाएगा, अगर लैंग्वेज अच्छे से आपने कैच कर ली तो समझो क्वेश्चन आप कर ले गए। सबसे ज़्यादा यही तरीका होता है। रीजनिंग में भी लैंग्वेज में आपको फंसा देगा, पता लगे इनमें से कौन सा सही है, ये पूछा दूसरा क्वेश्चन इनमें से कौन सा सही नहीं है, लैंग्वेज फंस गई, बस आप खेलना भूल गए। तो इन चीज़ों का खासकर ध्यान रखना। तो देखो मैंने तालिका के जितने भी क्वेश्चन है वो तो हमने करा दिए, लेकिन और भी तालिकाएं किस किस प्रकार बन सकती हैं, कितने क्वेश्चन किस तरीके से बन सकते हैं, तालिका मैं कराऊंगा कम से कम पचास, ताकि आप उनमें से कोई सी भी फंसेगी आप आसानी से, सब तालिकाएं इसी प्रकार होती हैं, बस लैंग्वेज समझ जाओ, तालिका आप कर ले जाओगे, दस नंबर आपके बहुत आसान होते हैं। एक दस नंबर आपको मैंने तालिका में बता दिए, दूसरे दस नंबर आपकी चयन प्रक्रिया, इन दोनों पे इतना फोकस रहेगा डेली। जैसे Re-Exam Date आए मैं गारंटी देता हूँ दस, दस दूनी बीस, बीस नंबर तो आपके बहुत मुफ्त के हो जाएंगे, बस दो चार क्लास कराऊंगा आप अपने आप करने लगेंगे, तो बीस नंबर ये तो आपके पक्के हो गए, ये बहुत आसान होते हैं, ठीक है। तो बाकी चीज़ें आप होती सभी आसान है, लेकिन बीस नंबर तो आपको एक दो क्लास में ही पूरे हो जाएंगे, फिर बस प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस के तौर पर मैं आपको तालिका वाले क्वेश्चन दिया करूंगा और चयन प्रक्रिया वाले क्वेश्चन दिया करूंगा, ताकि आप लोग लगा के आएँ, ताकि आप लोगों को समझ में आए, ठीक है। समझ में नहीं आएगा तब तक मैं समझाता रहूंगा, मेरा काम यही रहेगा कि जब तक आपके दिमाग में नहीं बैठता तब तक आप बताते रहना कि समझ में नहीं। तो आज की क्लास में आपको ये तालिका वाले प्रश्न समझ में आए, सच बताना कितने आसान थे। अठारह की nd Shift में ये तालिका पूछी गई थी, क्या आप आसानी से लगा सकते थे इसको कि नहीं? दस नंबर आपके क्लियर थे कि नहीं, यहाँ से बताओ। तो कमेंट में बताओ आज की तालिका आपको कैसे लगी, क्या आपने क्वेश्चन लगा पाए, क्या आपको समझ में आया? अगर समझ में आया तो लिखना यस सर समझ में आया, ठीक है। आज की तालिका अगर आपको समझ में आई तो लिखना यस सर समझ में आया, ठीक है। तो ये कमेंट में आप जरूर बता देना यस सर समझ में आया, ठीक है। तो अगर आप अभी अभी भी Telegram चैनल पे ज्वाइन नहीं हो तो फिर से हो जाओ, मैं फिर से बता रहा हूँ, ये Telegram चैनल है एट द रेट सुमित अठहत्तर उनतालीस उनतालीस पचपन बीस, ठीक है। अगर Telegram चैनल पे ज्वाइन नहीं हुए तो ठीक है, तो ज्वाइन कर लो, बाकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे लगा दूंगा, ठीक है। हाँ, अगर मेरे Telegram चैनल पे आप ज्वाइन हो गए, अगर इंस्टाग्राम पे वीडियो देखना चाहते हो थोड़ी फनी टाइप की, सैड और क्या नाम मस्ती वाली सभी, तो आप वो भी देख सकते हो। तो वो देखने के लिए आपको थोड़ी मस्ती भी ज़रूरी होती है ना, इसीलिए मैं बता देता हूँ, ठीक है। तो क्या है, सुमित, ये नीचे डैश लगाना, कुमार UP police, ठीक है, Sumit Kumar UP police search करना तो आप इंस्टाग्राम पे भी हमें देख सकते हो, डेली वीडियो देख सकते हो, ठीक है। थोड़ी फनी वीडियो डाल देता हूँ, ठीक है। तो चलता हूँ दोस्त, आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।